सुषान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई है कुछ मैंने इंटर्वीज पढ़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभी आपको बताऊंगी के मुवी माफिय नाखी सिर्क उनको बैम किया था सिस्टेमाटिक दिस्मेंटलिंग कैसे कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसले लिखते हैं क्योंकि आप जब जूढ लिखना होता है आप आपको क जो कि मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस 2017 को बॉलिवूड लाइफ सुषान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वो सबसे बड़ा नार्सिस्ट है 16 दिसम्बर 2016 में म जाने लिखता है कि सुषान्त ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीटू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी नाजाने कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जूरलिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मूवी माफिय के पाले हुए है यह इस जी राचार सीनियर जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलान किया गया कि इसके फिल्म को बैं किया जाए फ्लॉप किया जाए आप तीन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते है सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उन पर केस करने की कोशिश की मगर एक महीने बार गायव हो गये तो मेरे खिल्म रेलीज हो गायव हो गये तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर ये समाच जिस अन्याई की बunyat पर खडakा है और कभी झाल, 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 झाल